हेलो दोस्तों, आज हम आप लोग को कन्नी बनाना बांधना सिखाएंगे। किस तरह से कन्नी बनाते हैं। देखिए एक, एक ऐसी इस प्रकार की पतंग ले लीजिए। तो इस प्रकार की जब पतंग आप ले लेंगे तो क्या करना है, कैसे करना है, कैसे कन्नी बनानी चाहिए, कैसे नहीं बनानी चाहिए, आपको कितनी बड़ी कन्नी का डोर तोड़ना है कि नहीं तोड़ना है, सब कुछ हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले क्या करिए कि आप एक सद्दी वाला रील ले लीजिए इस तरह का। तो उसमें देख लीजिए, सद्दी ले लीजिए, या आप मांझे से भी बना सकते हैं, लेकिन मांझे का डोर थोड़ा दिक्कत होता है, उसको दिक्कत होती है उसमें, तो मांझे एक दूसरे से सट के कटने का डर रहता है, इसलिए थोड़ा सा सद्दी से लेंगे तो ठीक रहेगा। देखिए अब कॉटन कॉटन की सद्दी ऐसे ले लीजिए। देखिए अभी इसको ऐसे यहाँ से यहाँ तक नाप लीजिए। कितनी बार नापना, जैसे एक हो गया, दो हो गया और तीन बार, तीन बार इतनी बराबर बराबर ले लीजिए। तो ये आपकी कंप्लीट हो गया। तो यहाँ से अब आपको यहाँ से तोड़ लेना है। देखिए ये बहुत मजबूत सद्दी है, टूटने में दिक्कत है, तो ऐसे काट लीजिए आराम से। मजबूत सद्दी है, टूटेगी नहीं जल्दी। तो इसको सबसे पहले क्या है, एक ऐसे ही इस प्रकार से ये इतने दूरी में, बहुत ही आसान तरीका है। अब इसको क्या कीजिए, इसको यहाँ से बांध लीजिए, ये इधर उधर सद्दी जाए ना, कहीं भागे ना। देखिए ये बांध लिए, इस प्रकार से बांध दिए। अब दूसरे साइड भी इसी तरह से बांध लीजिए, एक बराबर नाप के गांठ को बहुत आराम से, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इसको इस तरह से बांध लीजिए। ये बन गया। अब ये हो गया। अब दोनों साइड का ये देखिए इतनी बड़ी सद्दी हो गई। और पतंग जितनी बड़ी हो उतनी बड़ी लेके नापना है, यहाँ से लेके ऐसे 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 नाप लेना है तीन बार। फिर इसको काट लेना है। आप घर में कोई भी पेंसिल हो, स्केल हो, पेन हो, कोई भी चीज़ हो, उससे आप यहाँ पर ये दोनों जहाँ पर ठड्डा और कमंचा दोनों सटता है वहाँ पर ये एक काम करेंगे कि ये दोनों को वहाँ छेद करेंगे। ये हो गया इधर से, एक ये हो गया छेद। और सदाबहार करनी जो होती है वो थोड़ी लंबी होती है, जैसे जितनी एक बराबर होती है। जैसे आप देखिए यहाँ पर कागज़ लगा है, उसी के थोड़ा सा ऊपर आप बनानी, जैसे हवा बहुत तेज़ चल रही है तो यहाँ बना दीजिए, और हवा कम चल रही है, स्पीड धीमी है तो यहाँ बनाइए। तो यहाँ पर लगभग होता है कि सदाबहार करनी इसको बोलते हैं, कि हर तेज़ हवा में भी चल जाएगी और हल्की हवा में चल जाएगी। तो दो छेद यहाँ कर दिए।
देखिए एकदम छेद आराम से आपको छेद दिख रहा होगा। इस प्रकार छेद कर दिए, दो ऊपर दो नीचे। और कन्नी बनाते समय एक ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, जहाँ पर ये ठड्डा है यहाँ पर तो कागज़ लगा रहता है, लेकिन फिर भी आप एक काम कीजिए, सबसे अच्छा टेप यहाँ पर लगा दीजिए। थोड़ा सा टेप लगा देंगे तो आपकी पतंग की कन्नी कभी टूटेगी नहीं। जो टूटने की शिकायत बहुत लोग को सुनाई देती है कि आधे रास्ते पे हम मेरी पतंग कन्नी टूट गई, तो आपकी कन्नी कभी टूटेगी नहीं, खुलेगी नहीं। तो अभी देखिए, अभी यहाँ पर लगा दिए टेप इस तरह से। तो अब बहुत आसान तरीके से हम आपको क्या करना है। अभी देखिए पतंग लोच भी बहुत अच्छी है। अब देखिए ये दोनों को सिरा जो है हमारा पहला सिरा इसमें डाल दिए, आराम से पीछे से भी डाल दीजिए बहुत अच्छे तरीके से, बहुत ही सही तरीके से आप यहाँ पर ये डाल दिया, ये हो गया। आप एक काम और भी कर सकते हैं, अगर हवा बहुत तेज चल रही है तो इसको दो बार घुमा दीजिए। लेकिन आपका अगर गांठ बांधने में दिक्कत होती है तो सबसे पहले क्या करिए, इसको दो बार घुमा दीजिए कि आपकी कभी खुले ना, तो आपका कभी भी खुलेगा नहीं, ये गांठ का टेंशन ख़त्म हो जाएगा, मतलब आपकी पतंग इधर उधर भागेगी नहीं। आराम से इसमें दो बार डाल दीजिए। लेकिन हम लोग जैसे पतंग उड़ाते हैं तो हम लोग एक बार भी बांधेंगे तब भी दिक्कत नहीं, क्योंकि हम लोग की गांठ मजबूत रहती है। तो बच्चों लोग की जो गांठ होती है वो थोड़ा सा आराम से नहीं खोल पाते, जिसके कारण थोड़ा सा अब ये ये आराम से देखिए डाल दिए इस प्रकार से। देखिए अब देखिए डबल हो गया। अब ये कहीं भी भी ये गांठ खुलेगी नहीं, आपकी मजबूत हो जाएगी और एकदम टाइट हो जाएगी। इसको थोड़ा टाइट कीजिए, आराम से इसमें ये बांधिए, एकदम थोड़ा दोनों तरफ से ऐसे ऐसे कर दिए कि इधर उधर हिले ना। ये हिलता है तभी आपका कन्नी टूटती है। तो तीन बार या चार बार ऊपर आप बांध दीजिए। देखिए हम हम चार बार बांध देते हैं कि मतलब गांठ एकदम खुले ना। ये खुल बंद हो गया। आप इसी प्रकार नीचे से भी बहुत ही आसान तरीके से नीचे भी आप कर सकते हैं। ये हो गया बहुत ही अच्छे तरीके से। यहाँ नीचे भी आप हम यहाँ पर यहाँ पर दो बार घुमाने की ज़रूरत नहीं है आप, क्योंकि इसमें सिंगल रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ क्या करिए, यहाँ पर भी बांध एकदम टाइट करके तीन बार यहाँ पर बांध देंगे, हो गया। अब बहुत ही आसान तरीके से देखिए, आप ऐसे नाप सकते हैं जैसे उसको पता रहता है उसकी तरह। तो अब ये क्या करना है, तो आपको यहाँ से यहाँ नापना है, इसको ले लिए, इसको अब यहाँ से यहाँ नापना है, ये ले लिए। अब ये हो तो गया है, अब देखना है कि इसके बाहर ना निकले। ये ये जहाँ पर ये चिपका हुआ लगा लगा रहता है, अब यहाँ देख सकते हैं, इसके बाहर ना निकले, इतने दूर पे ही अंदर बांधना है, इसके अंदर यहाँ पर ऐसे बांधना है। एक बार यहाँ से ले लिए, देखिए ध्यान से फिर से दिखा देते हैं आपको। यहाँ से थोड़ा सा ऊपर लेना है, यहाँ इसके एकदम बराबर थोड़ा सा कम ही लेना है। ये देखिए हो गया। थोड़ा सा इसके ऊपर जाना है, इतना ऊपर ले जाइए और इसको थोड़ा सा हल्का सा नीचे रहेगा, एक अंगुल। यहाँ दो अंगुल ले लीजिए आप, यहाँ एक अंगुल ले लीजिए। तो अब ये हो गया ऐसे एकदम आपका, और ये आपका बाहर कभी नहीं निकलेगा। अब यहाँ से एकदम अच्छे से घुमा के बांध दीजिए, ये देखिए बन गया। देखिए इसके बाहर नहीं निकल रहा ना, तो बहुत ही बेहतरीन तरीके की पतंग बनेगी आपकी, पतंग उड़ेगी भी और बहुत अच्छे तरीके से ये होगी। देखिए यहाँ से एक अंगुल इधर से ये ये हो गया ऐसे। अब ये पूरा अच्छे से पतंग उड़ेगी। और अब सबसे बड़ी चीज़ है कि इसमें टेप कहाँ कहाँ लगाएं। टेप सबसे पहले इसके नीचे भी लगा दीजिए, क्योंकि कन्नी खसके ना, हवा तेज़ चलती है तो कन्नी खसकने लगती है, तो यहाँ लगा दीजिए, आगे से भी और पीछे से भी लगा दीजिए कि रगड़ ना खाए ज़्यादा, तो इसके ऊपर ही लगा दीजिए। ये सबसे बड़ा कन्नी ये कंप्लीट आपकी हो गई। और फिर टेप लगाने का तरीका बता दे रहे हैं, हम पिछले वीडियो में बना बना बनाए हैं, आप उसको देख सकते हैं। ये साइड से इतना ऐसे तिक्खा लगाना है, इस तरह से टेप यहाँ टेपिंग करना है, दूसरी टेपिंग यहाँ करनी है, दोनों साइड, प्लस यहाँ करना है बहुत अच्छे तरीके से। ये हो गया, ये तीन टेप ये लग गया। आप बिना टेपिंग किए पतंग मत उड़ाइए कभी भी, टेपिंग किए बिना उड़ाएंगे पतंग फटने का डर ज़्यादा रहेगा। तो डिज़ाइनर पतंग है ये, ये लग गया। अब कॉर्नर पे कैसे टेप लगाते हैं, कॉर्नर को जैसे मुंडे पे लगाया जाता है वैसे ही तिक्के पे लगा दीजिए। तो दोनों साइड से ये मोड़ दिए और ये मोड़ दिए, बस हो गया, कॉर्नर सही हो गया। इसी प्रकार से इस कॉर्नर को भी सही कर दीजिए। यहाँ जहाँ टेप लगा रहे हैं उसका ज़रूरी बहुत इम्पोर्टेंट जहाँ है, एक यहाँ से ऐसे लगा दीजिए और इधर से भी लगा दीजिए। ये देखिए इस प्रकार से लग गया टेप। आगे और ध्यान दीजिएगा इस पत्ते पे भी लगा दीजिएगा, जहाँ से खुलने का थोड़ा डर रहता है, साइड से फटने का डर रहता है। हवा बहुत तेज चलती है, आप बहुत तेज पतंग खींचते हो तो भी फट जाती है। अब पीछे से थोड़ा सा जहाँ पर जोड़ होता है डिज़ाइनर पतंग में, जहाँ जोड़ होती है वहाँ पर भी चिपका दीजिए, ये जोड़ कहीं खुले ना। इस प्रकार से आप देख सकते हैं किस तरह से लगाया जा रहा है। जोड़ पे इधर भी लगा दीजिए। कहेंगे पूरा टेप ही टेप लगा दे रहे हैं, तो टेप लगाना बहुत ज़रूरी है अगर आप पतंग अच्छे से उड़ाना चाहते हैं तो। देखिए इस प्रकार से टेप लगा दिया गया है। आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं क्योंकि इसकी जो दो तो सीख होती है इस तरह से लगाइएगा, ये कि सीख बाहर ये फाड़ के निकल जाता है कभी कभी। तो इस तरह से पूरी टेप लगा दिया, इस तरह से कन्नी बनाया जाता है। तो सभी लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को kite मांझा। तो आपका बहुत बहुत kite मांझा पे अगर आप देख रहे हैं वीडियो सब्सक्राइब कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं और शेयर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।